हेलो, जय हिंद। स्वागत है एक बार फिर से आप सबका हमारे इस यूट्यूब चैनल फ्यूचर फौजी में। जैसा कि मैंने बताया था तो फिर से मैं एक नए मॉडल पेपर के साथ उपस्थित हूँ और इसको हम लोग देखने से पहले जो आप लोगों से एक उम्मीद है कि पिछला वीडियो आप लोगों ने देखा होगा, तो उम्मीद है कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा और काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो था वो। जो इस चैनल पे अभी फ़िलहाल नए आए हैं उनसे उम्मीद है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिले और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि जब भी मैं मॉडल पेपर इसी समय में अपलोड करूँगा सुबह के आठ से नौ के बीच में, तो आप लोगों को तुरंत मिल जाए। और आप लोग कोशिश कीजिए कि ज़्यादा से ज़्यादा सवाल को टच किया जाए, लेकिन हाँ माइनस मार्किंग बिल्कुल ना करें क्योंकि आपके पास अभी कम समय है। तो इसको एक मॉडल पेपर के तौर पे लीजिए और आ, एक सेट प्रैक्टिस करके देखिए कि कितना सही बन पाता है। प्रत्येक क्वेश्चन के लिए मैं दस सेकंड का समय आप लोगों को दूंगा, जैसा कि पहले से बताया हुआ है मैंने। आ, पिछले में भी मैंने दस सेकंड का समय दिया था, तो दस सेकंड का समय दूंगा और आप लोग को दस सेकंड के अंदर सवाल को हल करना है और कमेंट सेक्शन में बताना है कि कितने कितने मार्क्स आप लोग लेकर के आ रहे हैं। तो आइए फिर शुरू करते हैं इसको। तो हमारा पहला सवाल है, जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? जालियांवाला बाग हत्याकांड सामान्य ज्ञान का प्रश्न है, भाग एक। जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? अगर इसमें आपने लगाया है ऑप्शन नंबर बी तो बिल्कुल सही उत्तर है आपका। दूसरा सवाल है हमारा, लज्जा नामक किताब की लेखिका कौन है? लज्जा नामक किताब की लेखिका कौन है? उनका क्या नाम है? लज्जा नाम की किताब की लेखिका कौन है, उनका नाम। दूसरा सवाल हमारा, इसमें भी अगर आपने लगाया है ऑप्शन नंबर बी तो बिल्कुल सही उत्तर है आपका। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं, आगरा से कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरता है? तीसरा नंबर सवाल, आगरा से कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरता है? N H two, N H four, N H seven, N H nine. काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है, आप इसको अच्छे से कीजिए और इजी भी है। अगर आपने ऑप्शन नंबर ए किया है तो बिल्कुल सही उत्तर है आपका। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही उत्तर है। इसके बाद अगला सवाल हमारा चौथा, राष्ट्रीय रक्षा अकादमी कहाँ पर स्थित है? भारतीय सेना से संबंधित प्रश्न है, तो ये काफ़ी आसानी से सभी लोग जानते होंगे। ऑप्शन नंबर सी अगर आपने लगाया है तो बिल्कुल सही उत्तर है आपका। राष्ट्रीय रक्षा अकादमी कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन नंबर सी अगर आपने लगाया है, राष्ट्रीय रक्षा अकादमी कहाँ पर स्थित है, अगर आपने लगाया है ऑप्शन नंबर सी तो बिल्कुल सही उत्तर है आपका।
इसके बाद है हमारा अगला प्रश्न पाँच नंबर, एनी बेसेंट द्वारा चलाया गया आंदोलन कौन सा है? एनी बेसेंट द्वारा चलाया गया आंदोलन कौन सा था? एनी बेसेंट द्वारा चलाया गया आंदोलन कौन सा था? और अगर इस सवाल का आपने लगाया है option number C home rule, तो बिल्कुल सही उत्तर है आपका। अगला प्रश्न है, नीरज चोपड़ा किस खेल से संबंधित हैं? नीरज चोपड़ा किस खेल से संबंधित हैं? नीरज चोपड़ा किस खेल से संबंधित हैं? अगर इसके लिए आपने लगाया है ऑप्शन नंबर बी, तो बिल्कुल सही उत्तर है आपका। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है। अगले सवाल की ओर बढ़ेंगे, सऊदी अरब की मुद्रा क्या है? ध्यान रखने वाली बात इसमें है कि सऊदी अरब के अलावा आप अपने आस पड़ोस के जितने भी कंट्री है उसके भी मुद्रा को याद रखेंगे। सऊदी अरब के अलावा सऊदी अरब की मुद्रा क्या है, इसका जवाब दीजिए पहले, लेकिन आसपास के जितने भी हैं कंट्री उसके भी याद रखेंगे। सी, अगर आपने इसका उत्तर दिया है सी, तो बिल्कुल सही उत्तर है आपका। रियाल सऊदी अरब की मुद्रा है। रियाल सऊदी अरब की मुद्रा है। इसके बाद हमारा है, इसके बाद वेदों में सबसे पुरान वेद कौन सा है? वेदों में सबसे पुरान कौन सा वेद है? ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। वेदों में सबसे पुरान वेद कौन सा है? अगर आपने ऑप्शन लगाया है ए, तो बिल्कुल सही उत्तर है। इसके बाद बढ़ेंगे, पंडित शिव कुमार शर्मा का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? पंडित शिव कुमार शर्मा का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? अगर इसका ऑप्शन आपने लगाया है ऑप्शन नंबर डी, तो बिल्कुल सही उत्तर है आपका। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी। लोकसभा का सदस्य होने के लिए न्यूनतम आयु क्या है? लोकसभा का सदस्य होने के लिए न्यूनतम आयु क्या है? काफ़ी आसान सवाल है और आप में से सबसे उम्मीद है कि इस सवाल का आप आंसर बखूबी जानते होंगे, 25 वर्ष। और एक सवाल मैं अपने तरफ से कि वोटर होने के लिए क्या आयु होनी चाहिए, ये आप सभी जानते होंगे। न्यूनतम आयु वोट गिराने के लिए, वोट देने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए, ये भी आप याद रखेंगे। इसके बाद है रंगास्वामी कप किल किस खेल से संबंधित है? रंगास्वामी कप किस खेल से संबंधित है? क्वेश्चन नंबर ग्यारह, रंगास्वामी कप किस खेल से संबंधित है? इसका अगर आपने ऑप्शन सी लगाया है हॉकी, तो बिल्कुल सही उत्तर है आपका।
ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है हॉकी। क्वेश्चन नंबर बारह की ओर बढ़ते हैं। पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटने वाली काल्पनिक रेखा का क्या नाम है? पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटने वाली काल्पनिक रेखा का क्या नाम है? इसका अगर आपने जल्दी से उत्तर दीजिए। इसका अगर आपने लगाया ऑप्शन नंबर बी तो बिल्कुल सही उत्तर है आपका। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह, एवरेस्ट पर विजय प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? एवरेस्ट पर विजय प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? ऑप्शन है बचेंद्री पाल, जुनको टबाई, शेरपा लकवा, इनमें से कोई नहीं। तो अगर ऑप्शन नंबर ए लगाया आपने तो बिल्कुल सही उत्तर है आपका। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है चौदह नंबर, दार्जिलिंग किस राज्य में स्थित है? काफ़ी आसान सवाल है। दार्जिलिंग किस राज्य में स्थित है? तो इसका उत्तर होगा option number B, Paschim Bengal. Question number पंद्रह, तिरंगे झंडे के अशोक चक्र में तीलियों की संख्या, तीलियों की संख्या कितनी है? तिरंगे में जो ये रहते हैं तीलियां, उसकी कितनी संख्या है? ऐसे तिरंगे में जो तीलियां रहती है इसकी कितनी संख्या है? जल्दी से जवाब दीजिए, काफ़ी आसान सवाल है। आप सभी तिरंगे को जानते हैं और भारतीय सेना में जाना है तो सभी को पता होना चाहिए इस सवाल का जवाब। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, अगर आपने इसका उत्तर दिया है सी तो बिल्कुल सही उत्तर है आपका, चौबीस तीलियां होती हैं। अब हमारा भाग टू आ गया है सामान्य विज्ञान का। सामान्य विज्ञान से देखेंगे तो इसको शुरू करते हैं। घरों में विद्युत परिपथ का स्वरूप क्या होता है? घरों में विद्युत परिपथ का स्वरूप क्या होता है? क्वेश्चन नंबर सोलह का अगर आपने लगाया है ऑप्शन नंबर बी तो बिल्कुल सही उत्तर है पार्श्व क्रम। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक अवतल दर्पण द्वारा बनाया गया प्रतिबिंब कैसा होगा? अवतल दर्पण द्वारा बनाया गया प्रतिबिंब कैसा होगा? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी। अगर आपने लगाया है बी तो बिल्कुल सही उत्तर है वास्तविक। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि की आवाज़ को किस स्केल पर मापा जाता है? ध्वनि की आवाज़ किस स्केल पर मापा जाता है? हर्ट्ज, मेगा, डेसिबल और इनमें से कोई नहीं। तो इसका अगर आपने लगाया ऑप्शन नंबर सी तो बिल्कुल सही उत्तर है आपका। आइए अब अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, निश्चित दिशा में वस्तु की स्थिति के परिवर्तन को क्या कहते हैं? निश्चित दिशा में वस्तु की स्थिति के परिवर्तन को क्या कहते हैं? निश्चित दिशा में वस्तु की स्थिति के परिवर्तन को क्या कहते हैं? अगर इसका ऑप्शन आपने लगाया है डी तो बिल्कुल सही उत्तर है आपका।
अगर इसका ऑप्शन लगाया है आपने डी तो बिल्कुल सही उत्तर है आपका। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बीस, एक गैलन में कितने लीटर होते हैं? एक गैलन में कितने लीटर होते हैं? एक गैलन में कितने लीटर होते हैं? पाँच, चार दशमलव पाँच चार छः, पाँच दशमलव एक दो पाँच अथवा दो दशमलव पाँच। इसका अगर आपने लगाया है क्वेश्चन नंबर बीस का अगर आपने लगाया है बी तो बिल्कुल सही उत्तर है आपका। अगला सवाल, वायु में ध्वनि की चाल कितनी होती है? वायु में ध्वनि की चाल कितनी होती है? वायु में ध्वनि की चाल कितनी होती है? आपके पास चार ऑप्शन हैं। वायु में ध्वनि की चाल कितनी होती है? अगर इसका उत्तर आपने लगाया है इक्कीस का आपने लगाया है बी तो बिल्कुल सही उत्तर है आपका। अगला सवाल, एक गतिमान पिंड में इनमें से क्या नहीं पाया जाता है? एक गतिमान पिंड में इनमें से क्या नहीं पाया जाता है? चार ऑप्शन है आपके पास। अगर आपने इसका उत्तर लगाया है डी तो बिल्कुल सही उत्तर है। इसके बाद अगला सवाल, सोडियम बाइकार्बोनेट का घरेलू नाम क्या है? सोडियम बाइकार्बोनेट, इस सवाल का सभी को उत्तर पता होना चाहिए, काफ़ी आसान सवाल है। अगर आपने इसका लगाया है ऑप्शन नंबर बी तो बिल्कुल सही उत्तर है आपका। रासायनिक अभिक्रियाओं की दर कौन से पदार्थ परिवर्तित कर देता है? रासायनिक अभिक्रियाओं का दर कौन से पदार्थ परिवर्तित कर देता है? चार ऑप्शन है आपके पास। क्वेश्चन नंबर चौबीस, अगर आपने इसका लगाया है बी उत्प्रेरक तो बिल्कुल सही उत्तर है आपका। अम्लगत मिश्र धातु में पाए जाने वाले मुख्य धातु क्या होते हैं? पच्चीस नंबर सवाल, अम्लगत मिश्र धातु में पाए जाने वाला मुख्य धातु क्या होता है? तो इसका अगर आपने लगाया है ऑप्शन नंबर सी तो बिल्कुल सही है आप। अगला सवाल, हंसाने वाले गैस का रासायनिक नाम क्या है? हंसाने वाले गैस का रासायनिक नाम, इसका अगर आपने लगाया है ऑप्शन नंबर बी तो बिल्कुल सही उत्तर है आपका। छब्बीस का बी आपने लगाया है तो बिल्कुल सही है। ग्लूकोज का रासायनिक नाम क्या होता है? काफ़ी आसान सवाल है, उम्मीद है आप में से सभी जानते होंगे। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। कार्बन का अपरूप इनमें से कौन सा है? कार्बन का अपरूप फ्लोरीन, ग्रेनाइट, हीरा, इनमें से कोई नहीं। कार्बन का अपरूप एलोट्रॉप्स जिसको बोलते हैं, कौन सा है इनमें से? तो अगर आपने लगाया है ऑप्शन नंबर सी हीरा, तो बिल्कुल सही उत्तर है। अगला सवाल, हेमोग्लोबिन में कौन सी खनिज लवण पाया जाता है? हेमोग्लोबिन में क्या पाया जाता है? तो इसका ऑप्शन है बी, बिल्कुल सही उत्तर है अगर आपने बी लगाया है उनतीस का। अगला सवाल, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन होती है? मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन होती है? क्वेश्चन नंबर तीस, अगर आपने इसका लगाया है ऑप्शन नंबर सी तो बिल्कुल सही है आप। अगला सवाल, शरीर तंत्र प्रणाली को निम्न में से कौन नियंत्रित करता है? शरीर तंत्र प्रणाली को इनमें से कौन नियंत्रित करता है? अगर इनमें आपने लगाया है ऑप्शन नंबर ए अथवा बी अथवा सी तो गलत है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही उत्तर है। अगला सवाल है, सूर्य प्रकाश कौन सा विटामिन उत्पन्न करता है? सूर्य के प्रकाश में कौन सी विटामिन पाई जाती है? अक्सर आपने सुना होगा कि धूप सेकने के लिए कहा जाता है डॉक्टर्स के द्वारा, तो कौन सी विटामिन की कमी में धूप सेकने के लिए कहा जाता है? तो वही विटामिन सूर्य में पाया जाता है। अगर इसका सवाल का आपने लगाया है option number D vitamin D तो बिल्कुल सही है, क्योंकि धूप सन रेज में, सन की रोशनी, सूर्य की रोशनी में विटामिन डी काफ़ी मात्रा में पाई जाती है। निम्नलिखित में से सबसे अच्छा प्रोटीन का स्रोत क्या है? तैंतीस, सवाल नंबर तैंतीस, निम्नलिखित में से सबसे अच्छा प्रोटीन का स्रोत। अगर आपने इसका लगाया है मछली, ऑप्शन नंबर ए, तो बिल्कुल सही है। प्लेग बीमारी किससे फैलता है? क्वेश्चन नंबर चौंतीस, प्लेग बीमारी किससे फैलता है? तो ये बीमारी किससे फैलती है? इसमें चार ऑप्शन आपके पास हैं। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, और इस बीमारी ने भारत में बहुत उत्पात मचाया था, तो अगर इसका ऑप्शन नंबर डी आपने लगाया है चूहा, तो बिल्कुल सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, कोशिका विभाजन निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया से होती है? कोशिका का विभाजन किस प्रक्रिया से होती है? अगर आप इसका लगाए हैं ऑप्शन नंबर सी माइटोसिस, तो बिल्कुल सही उत्तर है। और हमारा अगला भाग और अंतिम भाग है गणित, भाग नंबर तीन, और इसमें काफ़ी संभल के करने का ज़रूरत है। आप लोग माइनस मार्किंग बिल्कुल नहीं करेंगे, जो आता है उसी में टच करना है, अन्यथा गलत नहीं लगाना है। इसमें भी आपको दस सेकंड का समय दूंगा और तेज़ी से इसको देखते हैं। हमारा पहला सवाल, दस दशमलव चार किलोग्राम, दस दशमलव चार किलोग्राम चालीस किलोग्राम का कितना प्रतिशत है? दस दशमलव चार किलोग्राम चालीस किलोग्राम का कितना प्रतिशत है? छत्तीस।
छत्तीस नंबर सवाल, इसका जवाब आपको लगाना है। दस दशमलव चार किलोग्राम चालीस किलोग्राम का कितना प्रतिशत है? आपको मैं इसके लिए दस सेकंड का समय दे रहा हूँ। अगर आपने इसका सवाल का जवाब लगाया ऑप्शन नंबर ए तो बिल्कुल सही उत्तर है आपका। अगला सवाल हमारा सैंतीसवां क्वेश्चन नंबर, इसके बाद हमारा जो है क्वेश्चन नंबर सैंतीस, इसमें एक प्रश्न है हमारा, यदि चार ए क्यूब प्लस एक बराबर पाँच सौ एक है तो ए का क्या मान होगा? इसमें चार ऑप्शन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर सैंतीस के लिए, तो ए का मान निकालना है इसमें। अगर इसका आपने लगाया है ऑप्शन नंबर बी तो बिल्कुल सही उत्तर है आपका। अगला सवाल है एक्स स्क्वायर प्लस पंद्रह एक्स प्लस छप्पन के क्या गुणनखंड होंगे? एक्स स्क्वायर प्लस पंद्रह एक्स प्लस छप्पन के क्या गुणनखंड होंगे? इसमें आपको समय लग सकता है तो आप वीडियो को पॉज करके इसको बना के फिर से कीजिएगा। ये सवाल का अगर आपने क्वेश्चन नंबर अड़तीस का अगर आपने ऑप्शन नंबर सी लगाया है तो बिल्कुल सही उत्तर है आपका। अगला सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर उनचालीस, पाँच हज़ार रुपये पर आठ प्रतिशत दर से दो साल का साधारण ब्याज क्या होगा? आसान सवाल है ये, ये ट्रिक से फॉर्मूला से तुरंत बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनचालीस, पाँच हज़ार रुपये पर आठ फीसदी दर से दो साल का साधारण ब्याज क्या होगा? चार ऑप्शन है बारह सौ, एक हज़ार, आठ सौ, सात सौ पचास। क्वेश्चन नंबर उनचालीस अगर आपने इसका लगाया ऑप्शन नंबर सी तो बिल्कुल सही उत्तर है। अगला सवाल है, यदि एक आदमी दो दशमलव पाँच किलोमीटर दस मिनट में पूरा करता है तो उसकी चाल किलोमीटर प्रति घंटा बताओ, क्या स्पीड है? यदि कोई आदमी ढाई किलोमीटर दस मिनट में पूरा कर लेता है तो उसकी क्या चाल है प्रति किलोमीटर घंटा में, ये बताना है। ये भी काफ़ी आसान सवाल है। क्वेश्चन नंबर चालीस, अगर इसका आपने ऑप्शन नंबर बी लगाया है तो बिल्कुल सही उत्तर है आपका। इसके बाद है वृत्त की परिधि का सूत्र क्या है? क्वेश्चन नंबर इकतालीस, वृत्त की परिधि का सूत्र क्या है? इसके लिए मैंने कल जो मॉडल पेपर दिया था उसमें भी इसको बताया था, तो टू पाई आर इसका सही उत्तर है। अब ये निम्नलिखित चित्र में x का मान क्या होगा? यहाँ जो x है इसका मान निकालना है, ये क्या होगा? तो ये भी काफ़ी आसान है। क्वेश्चन नंबर बयालीस, इसका अगर आपने लगाया है ऑप्शन नंबर बी तो बिल्कुल सही उत्तर है। अगला सवाल लाभ हानि से है। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, यदि क्रय मूल्य पाँच सौ रुपये लाभ बीस प्रतिशत है तो विक्रय मूल्य क्या होगा?
पाँच सौ रुपये में ख़रीदा गया बीस प्रतिशत लाभ लेकर, तो उसका कितने में बेचा गया होगा, विक्रय मूल्य बताना है। तो काफ़ी आसान सवाल है, ये चुटकी में बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, अगर आपने ऑप्शन नंबर बी लगाया है तो बिल्कुल सही उत्तर है। पाँच सौ का बीस प्रतिशत उसको ऐड कर देना है पाँच सौ में, तो उतना सेलिंग प्राइस हो गया उसका। इसके बाद अगला सवाल हमारा क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, चार सौ पाँच सॉरी चार सौ पचास मीटर लंबी एक रेलगाड़ी साढ़े बाईस सेकेंड में एक खंभे को पार करती है, तो गाड़ी की रफ्तार किलोमीटर प्रति घंटा में क्या होगी? साढ़े चार सौ मीटर लंबाई की एक रेलगाड़ी है और साढ़े बाईस सेकेंड में एक खंभे को पार करती है। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस का बी मैंने बताया था। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस का 450 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी साढ़े बाईस सेकेंड में एक खंभे को पार करती है, तो गाड़ी की रफ्तार किलोमीटर में क्या होगी? अगर इसका आपने लगाया ऑप्शन नंबर ए तो बिल्कुल सही उत्तर है। अग-, अगला जो हमारा पार्ट है सामान्य बुद्धिमत्ता का, ब्लैक स्मिथ, यदि ब्लैक स्मिथ को ये लिखा जाता है, इसके रूप में लिखा जाता है, तो चिल्ड्रेन का कोड क्या होगा? ये कोड में बताना है आपको कि ब्लैक स्मिथ को इस कोड में, इस कोड के रूप में अंकित किया जाता है, तो चिल्ड्रन को किस कोड में अंकित किया जाएगा, इसको आप करके देखेंगे, बहुत आसान है ये भी। क्वेश्चन नंबर छियालीस, इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल सैंतालीस है, दिए गए विकल्पों, विकल्पों में से संबंधित अक्षर का चयन कीजिए। इससे रिलेटेड जो है D H L, P T X, B F J, इसके बाद क्या होगा? क्वेश्चन नंबर सैंतालीस में अगर आपने लगाया ऑप्शन नंबर ए तो बिल्कुल सही उत्तर है। अगला सवाल है, दिए गए विकल्पों, विकल्पों में से एक शब्द का चयन कीजिए जो दिए गए शब्द के अक्षरों से नहीं बनाया जा सकता। ऐसा शब्द का चयन करना जो इससे नहीं बनाया जा सकता है। सेग्रीगेशन से कौन सा वर्ड नहीं बनाया जा सकता? क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, अगर आपने दिया है ऑप्शन नंबर सी तो बिल्कुल सही उत्तर है ग्रीटिंग्स। अगला सवाल है हमारा, सूर्यास्त के समय समा सूर्य से विपरीत दिशा की ओर चलना प्रारंभ करती है तथा वह दाईं ओर मुड़ती है और फिर दाईं ओर मुड़ती है, उसका मुख किस दिशा की ओर होगा? सूर्य की सूर्यास्त के समय, सूर्य के अस्त के समय समा सूर्य से विपरीत दिशा की ओर चलना प्रारंभ करती है वह दाईं ओर मुड़ती है, फिर दाईं ओर मुड़ती है, तो उसका मुख किस दिशा में होगा? क्वेश्चन नंबर उनचास, ऑप्शन नंबर डी अगर आपने लगाया है उत्तर तो बिल्कुल सही है। और अंतिम हमारा सवाल है, दी गई श्रृंखला में लुप्त पद ज्ञात कीजिए। दी गई श्रृंखला में लुप्त पद क्या है उसको ज्ञात करना है। दो के बाद सात, सात के बाद दस, दस के बाद बाईस, बाईस के बाद अट्ठारह, अठारह के बाद सैंतीस, सैंतीस के बाद छब्बीस, इसके बाद क्या होगा? ऑप्शन नंबर पचास, अगर इसका आपने लगाया है बासठ तो बिल्कुल सही उत्तर है। और यहाँ हमारा ये सेट पेपर कंप्लीट हुआ। अगला सेट पेपर ठीक इसी समय पे कल आप लोगों को मौजूद होगा और उम्मीद है कि आप लोगों ने अच्छा किया होगा। अपना कमेंट सेक्शन में बताएं कि किसका कितना सही हुआ और बेस्ट ऑफ लक। आप लोग इसके लिए तैयारी कीजिए। जिस सेक्शन में आप लोगों को गलती हुआ है उसको फिर से देखने की ज़रूरत है। और मैं आप लोगों से फिर ये कहूँगा कि नेगेटिव मार्किंग बिल्कुल नहीं करना है, नेगेटिव से बच के चलना है और जितना कम हो सके उतना नेगेटिव कम करना है। ध्यान रखिए, नेगेटिव मार्किंग बिल्कुल नहीं करना है। Thank you, जय हिंद।